हम लोग यहां पर आर्थी ट्रॉक्स लिम्टेट के अनलेसिस करेंगे और इस अनलेसिस में हम लोग देखेंगे कि आज के दिन यह अभी 11 परसेंट से जादा की हम लोग को अभी तेजी दिखा रहा है मतलब यह जो कैप अपन हुआ है यह लगभग लगभग 20 परसेंट के आस जूम करके इसको समझने के कोशिस करेंगे तो यहां पर प्राइस एक्षन जो बिल्ड हो रहा था यह 450 का लेवल था जो की इंपॉर्टेंट लेवल था ठीक है बायर्स क्या आप यहां पर ट्राइक कर रहे थे इसके ऊपर यह जाके क्लोजिंग दे लेकिन इसी लेवल के आ जो फिर यहां पर क्यों निकल जाता क्योंकि अगरां लूट का कंडिशन होता तो लेकिन यहां पर हुआ क्या आज 490 के आसपास यहां पर ओपनिंग हो गई और कलकी देख लेते हैं तो कल की क्लोजिंग थी इसी लिए डिरेक्ट बुकिंग हुआ है इसके अंदर करते हैं कल आपने यहां पे कुछ स्टॉक बाई करके रखा था इसके कुछ क्वाइटी वाई करके रखा था मौर्निंग में आप देखते हैं 490 के आसपस उपन हो रहा है एक दिन में 20% तो हम लोग क्या करते हैं profit booking करते हैं अक्सर लोग यहाँ पर profit booking कर लेते हैं क्योंकि जिनका swing trade होता है उनको तो बहुत ही अच्छा कासा profit मिल गया है and overnight यह जो profit मिलता है ठीक है यह देख के हमें डर लगता है कहीं यहां से अब नीचे फॉल ना हो जाए क्योंकि यहां पर इतना बड़ा यह gap up gap create हो चुका है ठीक है तो इसलिए profit booking होती है और यहां पर यह red candle आज के दिन बन रहा है तो अभी आने वाले समय में इसमें क्या हो सकता है अगर हम लोग उसकी बात करेंगे तो अ बिकाज यह level को यह सेर बहुत बार प्रेक करने की कोशिश किया था लेकिन कर नहीं पा रहा था अभी इसके उपर निकल गया तो यह अभी strong support की तरह यहां पर काम कर सकता है अगर इसमें future में देखी अभी इस level को और इस level को निकालने में से time लगेगा क्योंकि अब यह इसक करके फिर से वापस चला जा यहां फिर हो सकता है उपर जाए वाप उपर से नीचे की और आ जाए तो इस पूरे range की मैं बात कर रहा हूं हो सकता एक दो वीक इसके अंदर यह time spend करने वाला है अगर हम लोग कल की बात करेंगे तो कल की जो यहां पर निकलता हूँ नहीं देखिए आज का candle जो है इतना बड़ा है अगर यहां पर मैं फीबो लगाने फीबो लगा के अगर मैं यहां पर चेक करता हूं तो इसका जो 50% का लेवल है ठीक है वो है around 774 तो अगर यह 480 के ऊपर निकलता है किसी भी condition में ठीक है 480 के ऊपर निकलता है तो हो सकता है इसमे टारगेट कर सकते हैं प्लस यह हाई के पास आएगा तो इसको resistance फिर से मिलेगा क्योंकि यहां से सेलिंग हुई है ठीक है profit booking भी हुई है और selling भी हुई है तो जो sellers है इस position को defend करने की कोशिश करेंगे और यह share फिर से नीचे आएगा और उसके बाद जाके break करता है तो यह break कर अगर यहां पर तक का profit देखने को मिल जाये प्लस अगर यह इन लेवल के हो सकता है कल के दिन इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है तो हो सकता है एक दो दिन यह इसी लेवल 480 से लेकि इसका जो आज के candle का लो है इसके बीच में एक दो दिन time spent करें अगर यहां पर time spent करके closing जो आने वाले समय में यह इसको break करेगा और यह जो यहां पर 450 का level है ठीक है पहले इसको यह retest करेगा इसको retest करके उपर जाके अगर इसको break करता है तो यह try यह करेगा जहां से यह open हुआ है ठीक है 430 के आसपास इसको आके एक पर यह gap fill कर दे उसके बाद उपर जाये मैं यह उपर open हुआ है तो हम लोग को यहां पर चार्ट से यह चीज़े पता चल जाती है ठीक है तो अभी यह यहां से अगर नीचे break करता है तो हम लोग wait and watch करेंगे क्योंकि अगर देखेंगे तो यहां पर हमारे पास यह यहां पर trend line है अभी यह trend line में क्या हो सकता है अगर य इन ही level पर कहीं इन ही levels के आसपास यहीं पर एक बार यह support ले और फिर से उपर निकलने के कोशिश करो तो यह जब इस तरीके से वापस निकलेगा तो हम लोग अपनी position बना पाएंगे अभी फिलाल बात करूंगा तो हो सकता है अगर यह F&O में होगा share तो यह क्या करेंगे यह उपर से यह call short और नीचे का यहां पर यह put short करके रख देंगे और अच्छा गासा strangle बना कि इसमें रख देंगे तो क्या होगा आने वाले मुझे लगता है एक दो वी इसके अंदर ही time spend करेगा तो जो भी यहां पर चल रहा होगा ठीक है जो भी C और P का value चल रहा होगा वो zero हो जाएगा और उसमें हम लोगो कोछ पैसे मिल पाएंगे लेकिन वो देखना पड़ेगा आपको ठीक है तो यहां पर यह है अभी हम लोग कोई यहां पर decision नहीं ले रहे हैं आने वाले समय में जब तक यह levels हमारे break नहीं होते तब तक हम लोग कोई decision नहीं लेंगे तो